अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे kairi का अचार। जो कच्चा आम होता है उसका अचार। अगर आप आम के अचार के शौकीन हैं तो आज की रेसिपी आपके लिए। ना इसको हमें काटना है, गुठली का काटना भी मुश्किल हो जाता है, ना हमें इसे धूप में सुखाना है। इंस्टेंट अचार हम बनाएँगे और मिर्च के साथ बनाएँगे तो खट्टा, मीठा और तीखा चटपटा अचार बनेगा। बहुत ही शानदार ये बना था, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कच्चा आम लिया है मैंने 400 ग्राम और मिर्च ली है 200 ग्राम। वन इज़ टू टू का रेशो आप रखें। इसको मैंने धो के अच्छे से पोंछ लिया है और अब मैं इसको कट करूँगी बीच में से आधा। आप चाहें तो इसका भी आधा कर लें, अगर आप छोटे छोटे पीस करेंगे तो भी चलेगा। और साथ ही kairi मैंने घिस लिए, ग्रेट कर लिए, मोटे साइड से हमें ग्रेट करना है। तो कढ़ाई में मैंने 200 सौ सरसों का तेल डाला है और इसको हाई हीट पे स्मोक आने तक हमें इसे गर्म करना है और फिर गैस को ऑफ़ कर दें। और जब हल्का सा गर्म रह जाए तो हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून राई, काली वाली सरसों हम इसमें डालेंगे। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ साबुत धनिया कूट के वन टेबल स्पून। देखिए तेल हल्का गर्म है, हल्का हल्का ही फ्राई हो रहा है, हमें इतना ही टेम्परेचर रखना है तेल का। गैस अभी एकदम ऑफ है। साथ ही वन टेबल स्पून सौंफ, जो मोटी वाली सौंफ होती है अचार में वो बहुत अच्छी लगती है, वो ली है मैंने। इसके साथ ही वन टीस्पून हम डालेंगे ज़ीरा। हल्का से फ्राई हो रहा है और इसके साथ ही मैं वन टीस्पून मेथी दाना डालूँगी। अब इसका टेम्परेचर बिल्कुल लो हो गया है तो हम गैस को अब ऑन कर लेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे और इसको हम फ्राई करेंगे मसालों को। तेज़ आंच बिल्कुल भी ना रखें आप। और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून राई की दाल। ये अचार के लिए आती है, पीले रंग की होती है, चपटी सी होती है, इसको राई की दाल कहते हैं, आसानी से मार्केट में मिल जाती है। इसके साथ ही मैं वन टीस्पून कलौंजी डाल रही हूँ। अचार में इसके बिना तो टेस्टी नहीं आता है, तो आप इसको ज़रूर डालें और इसको हल्का हल्का हम फ्राई कर लेंगे। आ, बस एक से दो मिनट, बहुत ज़्यादा ब्राउन हमें नहीं करना है। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबल स्पून पिसी हुई सौंफ। वही मोटी सौंफ को मैंने कूट लिया था। अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, हल्दी वन टीस्पून। इसके साथ ही मैं मिर्च ले रही हूँ डेढ़ चम्मच। मिर्च हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि हम इस अचार में हरी मिर्च डाल रहे हैं, उसका भी अपना कुछ तीखापन होता है, इसलिए हम लाल मिर्च इसमें कम डालेंगे। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को एकदम लो रखना है आपको, नहीं तो मसाले जल भी सकते हैं। और बस कुछ सेकंड के लिए हम इसको फ्राई करेंगे और इसमें डाल देंगे मिर्चें और इसको भी हम अच्छे से एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। हमने इसमें नमक नहीं डाला है, अब हम इसमें डालेंगे नमक। डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक डाला था, आप दो तक डाल सकते हैं अगर आप ज़्यादा नमक खाते हैं, क्योंकि अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा डलता है तो इसका टेस्ट आता है। तो इसको भी मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे kairi जो हमने ग्रेट करके रखी थी कच्चा आम, उसको हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से एक दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि सारा मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए और जो kairi का मॉइस्चर है वो थोड़ा ख़त्म हो जाए। तो आप कम से कम एक से दो मिनट के लिए इसको लो फ्लेम पे भूनें। देखिए अब हम kairi भी अच्छे से मसाला उसमें लग गया है और ये सूख भी गई है पहले से, मॉइस्चर इसका ख़त्म हो गया है तो हमारा अचार एकदम तैयार है। उससे पहले मैं इसमें डाल दूँगी हींग, वन टीस्पून इसमें बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है, टेस्ट आता है तो आप इसको ज़रूर डालें। वो इसमें मिला लेंगे और इसके साथ ही ये ख़राब ना हो जल्दी, इसके लिए मैं इसमें मिलाऊँगी विनेगर। वाइट वाला विनेगर है, वो इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप नींबू का रस भी इसमें डाल सकते हैं, एक टेबल स्पून रस आप नींबू का निकाल के इसमें डाल दें तो उससे भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए हमारा अचार बिल्कुल तैयार है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब हम इसको जार में रखेंगे। जार को मैंने अच्छे से धो के धूप में रख दिया था ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। और अब हम इसमें अपना अचार डाल देंगे। अच्छे से इसको दबा दबा के आपको भरना है ताकि जितना ऑयल है वो ऊपर आ जाए। अगर आप इंस्टेंट इसको यूज़ कर रहे हैं तो ये अचार बिल्कुल तैयार है और 10 से 15 दिन में ये आप इसको कंज्यूम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको ज़्यादा दिन इसे रखना है तो आप इसे फ्रिज में रखें, दो से तीन महीने बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं और छः महीने या एक साल तक रखना चाह रहे हैं तो आप ऑयल गरम करें, सरसों का खूब अच्छे से स्मोक निकल आए और थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें आप डाल दें, उसका लेवल अचार से ऊपर होना चाहिए ऑयल का। तो आप इसको साल भर भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने ये आम का अचार बनाया है, तीखा, चटपटा, मसालेदार, बहुत ही टेस्टी बना था। आप इसको ज़रूर ट्राई करें। पराठों के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है और दाल चावल के साथ तो इसका मज़ा ही दुगना हो जाता है। तो आप इसको ज़रूर बनाएँ और मुझे बताएँ कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और मुझे बताएँ कि आप मेरा वीडियो कौन सी कंट्री से देख रहे हैं, मुझे जान के बहुत खुशी होगी। तब तक बाय बाय।